हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज की इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके इस Love relationship का पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, ठीक है। चैनल पर नहीं हो चैनल को Subscribe कर लीजिए, इस वक्त इस वीडियो को Like कर दीजिए। Like करने से एनर्जी एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स। मेरी व्यूअर्स की Love relationship में करंट एनर्जीज क्या है, इनकी Love relationship की करंट एनर्जीज, मेरे व्यूअर्स के Love relationship की करंट एनर्जीज क्या है, मेरे व्यूअर्स के Love relationship की करंट एनर्जीज, ये आपके रिश्ते की करंट एनर्जीज है। ओके, इनके रिश्ते के पास्ट में क्या हुआ है, इनके रिश्ते के पास्ट में क्या हुआ है, पास्ट में आपके रिश्ते का पास्ट, यस, आपके रिश्ते के पास्ट में आपके पर्सन ने लालच के चलते, फाइनेंस के चलते, अपने सेल्फिशनेस के चलते आपसे आपको डिस्टेंस दिया है, ठीक है। बहुत प्यार है, इस बहुत प्यार था, अनकंडीशनल Love था आपका, लेकिन आपके पर्सन ने जब देखना चाहिए था आपके प्यार को तब नहीं देखा। आपके पर्सन ने सिर्फ और सिर्फ अपने फायदे के चलते आपको छोड़ा है, ठीक है। इनको आपका प्यार दिखाई नहीं दिया, इन्होंने आपके इमोशंस के साथ खेला है। एट ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जीज थी। इस पर्सन ने आपको बहुत प्रोमिसेस किए थे कि चाहे कितना कुछ भी हो जाए, कितने भी इनको आप कितने भी ऑब्स्टेकल्स आए, लेकिन ये पर्सन आपको कभी छोड़ेंगे नहीं। ये बहुत मरते दम तक आपके लिए लड़ेंगे, मर जाएंगे लेकिन आपके लिए लड़ना छोड़ेंगे नहीं। ऐसा बोलने वाले पर्सन ने सिर्फ अपने फायदे के लिए आपको छोड़ दिया, आपको बहुत ज्यादा एनर्जीज, आपको बहुत डीमोटिवेट कर दिया, आपका कॉन्फिडेंस लेवल इस पर्सन ने डाउन कर दिया, आपका प्यार के ऊपर से भरोसा ही उड़ गया इस पर्सन की वजह से। इस पर्सन के जाने के बाद, इस पर्सन ने आपको ब्रेकअप देने के बाद आपको कभी कोई और पर्सन अच्छा नहीं लगा। इवन आपका प्यार के ऊपर से भरोसा उठ चुका है। लगता है कि कभी आप फिर किसी और से प्यार नहीं कर पाओगे। हो सकता है कि आप, आपके पर्सन ने आपसे पैसों का हेल्प भी लिया था, वो पैसे भी इस पर्सन ने आपको लौटाए नहीं है, और आप इनसे बात करने की बहुत कोशिश कर रहे थे, इस पर्सन को अपनी जिंदगी में वापस बुलाने की बहुत कोशिश कर रहे थे, लेकिन आपके पर्सन ने आपको उस टाइम पे देखा भी नहीं पीछे मुड़कर। इस पर्सन ने आपसे अपनी फीलिंग छुपा कर रखी क्योंकि आपका दिल बार बार आपको कह रहा था कि नहीं कुछ तो है, ये पर्सन ऐसा नहीं कर सकता, ये मुझसे बहुत प्यार करता है, प्यार तो करता है, लेकिन इस पर्सन को प्यार से ज्यादा पैसा इंपॉर्टेंट था। इसी वजह से इस पर्सन ने आपसे अपनी फीलिंग छुपा ली और आपको अपनी जिंदगी से दूर कर दिया। आपको मरने के लिए, तड़पने के लिए इस पर्सन ने छोड़ दिया। इस पर्सन को आपका अनकंडीशनल Love नहीं चाहिए था। ये पास्ट की एनर्जी है, ठीक है। द सन है, बहुत मतलब ब्राइट फ्यूचर आप दोनों ने सोचा था, एक दूसरे के साथ मरते दम तक रहना था, ठीक है, लेकिन जैसा सोचा वैसे कुछ भी नहीं हुआ है।
करंट एनर्जीज की करंट एनर्जीज की अगर बात करूं, आपके पर्सन टॉरस होगा, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि के हो सकते हैं, ठीक है। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि भी यहाँ पे, ठीक है। अगर करंट एनर्जीज की बात करूं तो करंट में भी इस रिश्ते को स्टार्ट करने का दिल बहुत है। लग रहा है कि ये पर्सन वापस आ जाए, आपसे बात करे, लग रहा है कि मैं खुद होकर जाकर बोलूं क्या उसे, वापस पुकारूं क्या, मैं उसे बताऊं क्या कि अभी भी मैं उसका वेट कर रही हूँ, मैं नहीं जी पा रही हूँ उसके बिना। बहुत कोशिश करिए मूव ऑन करने की, लेकिन नहीं मूव ऑन हो पा रहा। क्या ये वापस आएगा, क्या ये थर्ड पार्टी को छोड़ेगा आपके लिए? आपने शायद ऐसे एफर्ट्स लगाते भी हो करंट में, लेकिन आपके पर्सन आपके एफर्ट्स को देखते नहीं है आज भी। आपके पर्सन आपको आज भी कह रहे हैं कि इन्होंने जिनके लिए आपसे मूव ऑन किया था, ये उनको आज भी छोड़ने में इंटरेस्टेड नहीं है। अगर आपको इस पर्सन के साथ रिश्ते में रहना है तो जैसे ये अभी आपको बोल रहे हैं वैसे ही रहो, थर्ड पार्टी को निकलवाने की बात ना करो। ये पर्सन आपसे शादी नहीं कर सकते। अगर आपको चाहिए ऐसा रिश्ता तो आप इस रिश्ते में रह सकते हो, और नहीं चाहिए तो ये पर्सन आपको जबरदस्ती नहीं करेंगे। आपको बहुत रिग्रेट हो रहा है ऐसे पर्सन से प्यार करने का जो आपके प्यार को इस तरह से तोल रहा है, मोल रहा है। ये पैसों के साथ आपके प्यार को, ये पैसों के साथ आपके प्यार को तोल रहा है। ऐसे पर्सन से मैंने क्यों दिल लगाया, आप करंट में ये सोच रहे हो, ठीक है। कुछ भी अच्छा पर्सन, आपके पर्सन कुछ भी अच्छा बिहेवियर आपके साथ करंट में भी नहीं कर रहे हैं, तो Near फ्यूचर आपके रिश्ते में क्या हो सकता है, गाइड करिए यूनिवर्स। इनके रिश्ते में अगले पंद्रह बीस दिन एक महीने में क्या हो सकता है, अगले पंद्रह बीस दिन एक महीने में इस रिश्ते में क्या हो सकता है। यस, आपके पर्सन को जो कि फैमिली बर्डन बहुत ज्यादा है, अगर इस पर्सन ने अगर इस पर्सन ने थर्ड पार्टी को अपनाया भी था तो फैमिली बर्डन के चलते ही अपनाया था। जो भी लालच इस पर्सन के दिल में आया था ना आपको छोड़ने का और पैसों को अट्रैक्ट करने का, या तो जो भी फायदा इनको थर्ड पार्टी से मिल रहा था, तो वो फायदा और आपके पर्सन की ग्रोथ, इनकी जिंदगी में कितनी खुशियां आएगी, ऐसा लालच जगाने वाले इनके घर वाले थे, ठीक है। आपके पर्सन ने जो सोचा, आपके पर्सन ने उनकी बात सुनकर आपको धोखा दिया और थर्ड पार्टी में चले गए। लेकिन Near फ्यूचर इस पर्सन को फोर्सफुली जो भी मतलब नहीं, वो करंट में भी कह रहे हैं आपको कि वो थर्ड पार्टी को कुछ गलत नहीं कर सकते, थर्ड पार्टी को छोड़ नहीं सकते, क्योंकि थर्ड पार्टी जाएगी तो इनका बड़ा नुकसान होने वाला है। तो थर्ड पार्टी नहीं जाएगी, इस पर्सन के अंदर बहुत अकेलापन रहेगा, फैमिली ने डाला हुआ बर्डन है जो कि इनको निभाना ही पड़ेगा, ठीक है। ये प्रोटेक्शन की एनर्जीज में रहेंगे Near फ्यूचर। आपसे बात करने की कोशिश जरूर करेंगे, लेकिन एनर्जी सेम रहेगी कि आपको थर्ड पार्टी के साथ बैलेंस करना होगा और आप इस पर्सन की तरफ से ऐसी एक्शन का वेट करोगे कि ये पर्सन आपको आकर कहे कि ये थर्ड पार्टी से निकलकर आपको अपनाकर आपसे शादी करेंगे। आप इनका वेट करते हुए दिखाई दे रहे हो, लेकिन आपके पर्सन आप जैसे चाह रहे हो वैसे कुछ भी नहीं कहेंगे। अगले एक महीने में तो ऐसा आपके पर्सन कुछ भी कहते हुए दिखाई नहीं दे रहे, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स।
इस रिश्ते का Final फ्यूचर क्या हो सकता है? इस रिश्ते का Final फ्यूचर क्या हो सकता है? इस रिश्ते का Final फ्यूचर क्या हो सकता है? अगर Final फ्यूचर की बात करो आपके रिश्ते के, आपके पर्सन के ऑफर आएगा आपको, आपको समझाएं कि आपको समझाने की कोशिश करेंगे, आपको लिटरली बताएंगे जो भी थर्ड पार्टी आपके इस रिश्ते में, आपके पर्सन उस थर्ड पार्टी को, क्योंकि आपकी कंडीशन इतनी स्ट्रांग रहेगी ना, आपके पर्सन को लगता हो, आपके पर्सन ऐसा सोचेंगे कम से कम आपको ऐसे पकड़ कर चलो, ये Final फ्यूचर आने में कम से कम एक या दो साल आपके चले जाएंगे, ठीक है। तब तक आपके पर्सन आपको यही एनर्जीज देते रहेंगे कि थर्ड पार्टी के साथ बैलेंस करना है, तुझे ऐसा ही करना होगा, मैं थर्ड पार्टी को नहीं छोड़ सकता, मेरा फायदा नहीं छोड़ सकता, तुझे रहना है तो रहे, नहीं रहना है तो मत रहे। ऐसी एनर्जीज ये पर्सन आपको कम से कम एक दो साल तक देंगे। फाइनली जैसे कि आप तस से मस नहीं होने वाले हो, आपके पर्सन की इस एनर्जीज की वजह से आपको इस पर्सन से एक नफरत वाली एनर्जीज आने लगेगी, आप अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने लगोगे, आप जो कि अपना माइंडसेट क्लियर कर लोगे कि आपको ये रिश्ता नहीं चाहिए, इससे अच्छा है कि मैं मेरी जिंदगी में सक्सेसफुल पर्सन बनूं। आप एक सक्सेसफुल पर्सन बनते हुए दिखाई दे रहे हो, आप इस पर्सन को इतना वैल्यू नहीं देने वाले हो फ्यूचर में जितना आपके पर्सन आपको देंगे। ये पर्सन खुद आपको चेज करेंगे, आप आगे आगे जाओगे और ये पर्सन आपके पीछे पीछे आएंगे, ठीक है। करंट में प्रॉब्लम है कि आप इनके पीछे पीछे जा रहे हो और आपको कितना भी बताया जाए कि आप इस पर्सन को जो कि इनको चेज करना बंद करो, लेकिन आप ऐसा नहीं कर पा रहे हो। लेकिन फ्यूचर में ये अपने आप होगा कि आप खुद आगे भागोगे और तब ये पर्सन को रियलाइज होगा कि आप इनके लिए मरने वाले नहीं हो और ना ही आप इनके लिए जो कि इनका पीछा करोगे और ना ही आप इनके लिए उस थर्ड पार्टी के साथ मैनेज करोगे। ये इनको क्लियर हो जाएगा। आपकी ग्रोथ देख देख कर ये पर्सन का दिल टूटेगा कि आपने तो अपने आप को इतना अच्छे से संभाल लिया, और तब ये पर्सन आपको ऑफर करेंगे और ऑफर होगा बड़ा वाला कमिटमेंट, शादी का कमिटमेंट आपको आएगा इस पर्सन की तरफ से, खुद आएगा। आपका इनसे शादी भी होगा। इनसे शादी करना है या नहीं करना है ये डिसीजन उस टाइम पे आपका होगा, ठीक है। ये पर्सन लौटेंगे ही लौटेंगे आपके पास हंड्रेड परसेंट, ठीक है। लेकिन अगले महीने नहीं, एक या दो साल जाएंगे इसमें, ठीक है। तो ये आपके रिश्ते का Final फ्यूचर है, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।